जहें साथियों आप सभी का स्वागत हैं कम्पेडिशन गुरू कोटिंग सेंटर चंडीगर में आज हम पढ़ने वाले हैं इतियास हिस्ट्री और बहुत सारे बच्चों के ये डाउड्स होते हैं कि हिस्ट्री या इतियास जैसे बिशेपर कैसे कमांड बनाया जाए बहुत सेगमेंट होता है ना बहुत सारे होते हैं इसमें वो fakt आध ही नहीं होते तो हम आपको conceptual history पढ़ाएंगे हम आपको history कहानी के रूप में इतियास पढ़ाएंगे समझाएंगे ताकि एक एक पॉइंट एक एक टॉपिक आपका तयार हो जाए और आप किसी भी competition की तयारी करते हो उसमें इतिहास एक बड़ा रोल निभाता है उसमें इतिहास जैसे बिसे से आपके questions ना छूटें इतिहास जैसे बिसे पर आपका पूरा कमांड हो आएसा हम इतिहास पढ़ाएंगे तो देखी आज देख लेते हैं इतिहास होता क्या है हिस्ट्री में पढ़ना क्या होता है और कौन-कौन से topic हैं जो बहुत important होते हैं कौन से segment हैं जिसको हम थोड़ा बहुत छोड़ सकते हैं तो शुरू करते हैं इतिहास तो सबसे पहले यही बात हुई कि हिस्ट्री होती क्या है हिस्ट्री है क्या इतिहास है क्या तो कोई भी point अगर हम इतिहास में पढ़ते हैं तो हम देखते हैं वो सारे point वो सारे segment बीते हुए होते हैं इतिहास में कुछ नहीं नहीं होता सब पुराना होता मतलब study of past इतिहास क्या है study of past study of past राइट अतीत का अध्यन अतीत का अध्यन क्या कहलाता है इतिहास कहलाता है अब आपके syllabus में भारत का इतिहास रखा गया है भारत की इतिहास को हम तीन भागों में बाड़ते हैं Indian history is divided in three parts तीन भागों में भारत का इतिहास बटा हुआ है एक होता है ancient history सबसे boring ही होता है प्राचिन इतिहास राइट interesting होता है medieval history मध्यकाली नितिहास उससे भी ज्यादा interesting और practical होता है modern history तो ये तीन पार्ट हुए कौन-कौन प्राचिन इतिहास प्राचिन इतिहास मध्यकाली नितिहास और आधुनी की इतिहास अब प्रस्न बना कि इनका division कैसे किया गया है कहां से कहां तक कि समय को हम प्राचिन इतिहास बोलेंगे insane history कौन सा time period है जो medieval history के अंतरगत आएगा या कौन सा time period है जो modern history के अंतरगत आएगा देखिए हम लोग पढ़ लेते हैं समझ लेते हैं insane history का समय insane history stone age से सुरू हुई stone age मतलब पासाण काल पासाण काल एक ऐसा भी समय था मानों का एक ऐसा भी starting phase था शुरू आती दोर जब मानो ना पत्थरों की गुफाओं में रहता था stone caves में रहता था जब मानो पत्थरों से आग बनाता था आपको पता होगा invention of fire वाजबिक incident of history of India या history of world तो भारत के इतिहास में अबिस्व के इतिहास में एक बड़ा अविस्कार था अगनी का अविस्कार अगनी के अविस्कार ने जीवन को भदल दिया पुरी तरीके से राइट तो stone या पासान काल एक ऐसे दोर को कहा गया जब मानों के जीवन में पत्थर की उपयोगिता थी जब बहुँ ज़्यादा यूज था जब मानों की निर्भरता dependency stones पर बहुँ ज़्यादा थी जैसे वो पत्थरों से आग बनाता था पत्थरों की गुफाओं में रहता था करता था सिकार करता था वो अपने कभीले अपने समाज अपने सोसाइटी की रक्षा करता था हतियारों से मोसलिए वो हतियार वेपंस किसके बने होते थे stones के हो गया clear तो इस तरीके से उस पूरे दोर को starting phase को stone age कहा गया इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि पासान काल को भी कई स सारे विभाजन हैं उसके जैसे आप देखेंगे पहलियोलिथिक मेसोलिथिक नियोलिथिक clear तो धीरे धीरे परंपरा आप देखेंगे बढ़ती जाएगी बनती जाएगी और आगे हम लोग आजादी कर पहुंचेंगे तो पहले कोई भारत की आजादी वाला concept नहीं था पह इतना मानो सब भी नहीं हुआ था सिवलाइज नहीं हुआ था कि वो आज के जैसे आप महौल को फील कर पाता मैसूस कर पाता क्योंकि मानो आदिन था जंगलों में रहता था वो जहिंगा लाला जहिंगा लाला नहीं तो आप जानते होंगे बहुत सारी tribes आज भी हैं जो कहा रहती हैं जंगलों में रहती हैं तो उनको आज के जीवन से कुछ नहीं पता है कौन आईफोन 14 आया या 13 आया उनको पता है कुछ नहीं पता है क्योंकि उनकी अलग ही दुनिया है ऐसे ही मानों की स्टार्टिंग जो फेस था वो ऐसे ही था किलियर आज की दुनिया से आजा हुआ करता था एंसेन हिस्ट्री में हर्स बर्धन सुना होगा आपने तो हर्स बर्धन तक कहां तक हर्स बर्धन तक का जो समय है वो क्या है एंसेन हिस्ट्री राइट हर्स बर्धन की डेथ कब हुई 647 AD में 647 में और उसी के बाद साथ ही 650 में एंसेन हिस्ट्री की मानी जाती है देखिए भई इतिहास ऐसा भी से है ना हिस्ट्री जिसमें बहुत सारे पॉइंट बहुत सारे सेग्मेंट बिवादित हैं डिस्प्यूटेड हैं तो कुछ लोग कहते हैं एंसेन हिस्ट्री 712 में समाप्त हुई 712 में कोई कहता है 750 में समाप्त हुई 750 में आलमोस्ट बुक्स आलमोस्ट किताबें एंसेन हिस्ट्री भी 650 को इंसेन हिस्ट्री की इंडिंग मानती हैं तो हम भी हर्सवर्धन को अन्तिम राजा मानते हैं किसका इंसेन हिस्ट्री का अब प्रस्न बना कि क्या-क्या हम पढ़ेंगे इंसेन हिस्ट है न तो अब क्या-क्या पढ़ेंगे तो अगर आपको selection लेना है अगर आपको इतिहास पर कमांड बनाना है तो भाई पर पढ़ना पूरा पढ़ेगा तो क्या-क्या पढ़ना है जैसे आपको पता होगा पासांड काल मैंने बताया आगे आपने सुना होगा इंडेस सिविलाइजेशन, सिंदु सबयता या हडपा सबयता उसके बारे में पढ़ना होगा, अब हडपा सबयता का दाइरा बहुत बड़ा था, लगभग 1500 सिटीज हैं, इसके अंतरगत 1500 नगर हैं, लेकिन सारी नगर इंपोर्टेंट नहीं, उसमें से कुछ न सिंदु सबयता के बाद आगे पढ़ेंगे आप, तो आप देखेंगे बैदिक संस्कृती या बैदिक पीरियट के बारे में, जिसमें बेदों की रचना हुई, हमरीक बेद के बारे में, साम बेद के बारे में, ये जुरवेद, अथरवेद के बारे में पढ़ेंगे, और आगे आप बढ़ेंगे तो आप देखेंगे 16 महाजनपत का concept आएगा, क्योंकि पहले भारत देश का concept नहीं था, पाकिस्तान, बंगला देश, अमेरिका, इंग्लेंड का concept नहीं था, भारत में क्या थे, 16 महाजनपत थे, 16 अंपायर थे, इस्टेट थे, जिनको हम महाजनपत के नाम से जानते हैं, सुना होगा कासी को, सलंग मगद, वज्ज, मल, सुत, ये सब ना, तो उसमें मगद, बिहार से बिलॉंग करेगा, या मगद, हमपायर कहां था, आधुनिक बिहार में, पहले बिहार बहुत बढ़िया था, आठ पतने कैसे थोड़ा सा गर्बढ़ हो गया बिहार, आशा करते हैं कि बिहार बहुत जल्दी ही अपने गौरों मई इतिहास को दुबारा प्राब्द कर लेगा, उके, तो अब आगे आप देखेंगे, इसी समय, छटी सताब्दी, बीसी में, सिक्सेंचुरी, बीसी में, जैनिश्म और बुधिश्म औरिजनेट होंगे जैन धर्म और बहुत धर्म औरिजनेट होंगे, अब एक प्रस्न है, बहुत रिपीटेट प्रस्न है आपके एकजाम्स के लिए, आप किसी भी कमपटीशन के तयारी करते हों, लेकिन ये रिपीटेट कुश्चन है, जरा सोच के बताईए, आप प्रस्न क्या है, कि पहले ज लेकिन अब आपसे पूछेगा कि पहले महावीर स्वामी आए या पहले महात्मा बुद्ध आए, ये डिपीट हो जाता यहां पे, तो लगभग लोग बताते हैं कि महावीर स्वामी आए, नहीं भाई गलत है, पहले महात्मा बुद्ध आए, बाद में महावीर स्वामी जैसे सिखों में गुरु बोलते हैं ना इस्वर को, ऐसे ही मुस्लिम्स में प्रॉफिट बोलते हैं, पैगंबर बोलते हैं, या फिर अला बोलते हैं, हिंदू में देवी देवता बोलते हैं, ऐसे ही इसमें क्या बोलते हैं, इसमें तीर्थंकर बोलते हैं, तो रिषभ देव के अंतिम तीर्थंकर थे महाभीर स्वामी जिनके समय में जैन धर्म का प्रचार प्रसाद बहुत तेजी से होता है समझ पार है ना इतिहास ऐसे मैं आपको एक-एक सिग्मेंट एक-एक पॉइंट बढ़िया से समझा दूँगा और इतिहास रूपी जो कीड़ा आपके मन में है ना जो डर है वो पर्मानिंटली खतम हो जाएगा और इतिहास जैसे बिसे पर आपका कमांड होगा तो समझ गए आप क्या समझे आप हम जैन धन बहुत धन भी इंसियन में पढ़ेंगे हम इसी में पढ़ेंगे मौर सामराज हम इसी में पढ़ेंगे उत्तर मौर सामराज पोस्ट मौर पीरियड इसी में हम इंसियन में पढ़ेंगे गुपत अंपायर सुना होगा गुपतों के बारे में चंद्रगुपत विक्रमादिते समुद्र गुप्त सुना है न अभी बस हाँ हाँ करते जाएए आगे आगे आपको लिखाया जाया का समझाया जायेगा अभी आपको न इतिहास में इंट्रेस्ट रुजहान कैसे पैदा किया जाए कैसे interest develop किया जाए वो आपको सिखाय जा रहा है वो बताया जा रहा है ताकि आप इतिहास में interest ले और फिर इसवर चाहाद इतिहास पर आपका वो command होगा न जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा ओके अब आगे इसमें फिर insane history की ending हो जाती है पोस्ट गुप्त पीरियड में हर्सबर्धन को अंतिम हिंदू राजा माना जाता है तो लगभग नौदस टॉपिक हैं जो insane history में पढ़ने हैं समझ गए आप अब medieval history में आ जाते हैं medieval history का क्या concept है तो बहुत लोग बताते हैं कि जो history का division हुआ है न वो समय के अधार पर हुआ है time के अधार पर यही सही है लेकिन भहुत सारी तिहास कार कहते हैं कि religion के base पर इसका बटवारा division तीन पार्ट में हुआ है यहां mostly Hindu धर्म के बारे में हम लोग पढ़ेंगे यहां हम लोग Islam के बारे में पढ़ेंगे Muslims के बारे में यहां अंग्रेजों के बारे में पढ़ते हैं Britishers के बारे में जो almost Christian थे राइट तो यहां पर Hindu यहां पर Islam यहां पर Christian डोमिनेट करेंगे तो religion के base पर भी तो तीन पार्ट में division हुआ समझ पाए आप तो यहां क्या होगा यहां पहला topic होगा Arab invasion अरब आक्रमण या इसी को बोलते हैं Muslim आक्रमण अरब आक्रमण या Muslim आक्रमण Arab invasion पहले न जो Arab के लोग आए जो Muslim से लोग आए न उनका क्या था न या टैक भी कर सकते हैं आप या invasion कर सकते हैं तो यह लूटने के मकसद से आए भारत में और Islam का प्रचार प्रसार करना चाते थे आपको पता होगा India बास फेमस एज गोल्डन बर्ड भारत सोने की चडिया के नाम से प्रसिद्ध था लेकिन इतना सारा मतलब अटेक होगा न इतने सारे अटेकर्स भारत आए दो चार पांदस किलो सब सोना चांदी लूट के ले गया और अही सही कसर अंग्रेजों ने पूरी कर ली 200 साल में तो जब देश 1947 में आजाद हुआ ना तो सोने की चडिया में केवल चडिया बचा गोल्डन बर्ड में बर्ड धीरे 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 आज देखिए भारत फिर से अपने वही गवरों में इतिहास के करीब पहुंच रहा है नहीं फिर से हम लोग मिल जूल कर काम कर रहे हैं फिर से भारत को विस्वगुरू बनाएंगे फिर से भारत को डेवलप कंट्री बनाएंगे फिर से भारत को बड़े देशों में हम सामिल करेंगे हमारे अकेले का प्रयास नहीं होगा मैं कितना बढ़िया इतिहास पढ़ाओं आगे देखेंगे मैं पॉलिटी भी पढ़ाओंगा तो मैं कितना बढ़िया पॉलिटी का श्रीशन पढ़ाओं या मैं इतिहास पढ़ा हूँ लेकिन मैं भारत को बिस्व गुरू अकेली नहीं बना सकता हूँ आपको में नोकरी दिलवा सकता हूँ आपको इतिहास पर जी एस पर एसस टी पर कमांड बनवा सकता हूँ लेकिन अकेले हमारी मेहनत से भारत बिस्व गुरू नहीं बन कि किलियर नहीं तो अब्दुल कलाम कब का बनवा देते भाई अब्दुल कलाम का वीजन था ना 2020 तक भारत को विख्षित करना चाहते दे कहा हो पाया हमें अलग रहा भी 2030 तक नहीं हो पायेगा कि सबसे बड़ी समस्या यह है कि भारत की विविक्ता डाइवर्सिटी आफ हिं हमें खुसी है proud moment हमाई लिए कि हमने किसी फिल्ड में चाइना को पीछे तो किया जन संख्या में ही सही लेकिन इसके जो result आएंगे कितने negative impact पड़ेंगे आने वाले भारत पर सोची आप कितने साल भारत को पीछे कर दिया इस बढ़ती हुई जन संख्या ने उसकी कलपना कर यह आप समझदार हैं हम समझदार हैं clear लेकिन आप उन लोगों कैसे समझाया जाए clear हुआ तो इसी में फिर आप देखोगे दिल्ली सल्तनत पहले तो अरब आक्रमन होते गए होते गए फिर बाद में जो मुसलिम्स आक्रमन कारी थे ना उन्होंने भारत को अपना घर बना लिया तो पहले ना आक्रमन कारीयों के लिए हमारा जो मिन्टल्टी थे हमाई जो सोच थी बहुत बढ़िया नहीं थे लेकिन जब मुसलिम्स हम पर रूल करने लगे तो देदेरे हमारी सोच क्या हुई पॉस्टिब भी होने लगी मिन्टल्टी थिंकिंग और दो चार पांच मु जिसमें पांच डाइनेस्टी रूल करेंगी उसमें आप पढ़ोगे स्लेब डाइनेस्टी गुलाम बंस, खिलजी डाइनेस्टी, खिलजी बंस, तुगलग डाइनेस्टी, सायद डाइनेस्टी और लूदी डाइनेस्टी फिर आपने सुना होगा फर्स बैटल आप पानी that held in 1526 in this battle Babar defeated Ibrahim Lodi and he founded Mughal Empire in India अब मुगलों की अस्थापना भारत में हुई मुगल अंपायर शुरू हुआ और आपने सुना होगा revolt of 1857 1857 का विद्रो हुआ अन्ति मुगल बासा बहादू सा 2nd या जफर मुहमायू के मगबरे से ग्रिपतार कर लिया गया उसको रंगून म्यामार बर्मा भेज़ दिया गया वहीं पर मर गया हुआ और फिर अंग्रेजों ने 1858 का अधिनियम पास किया आपने सुना होगा आएक्ट आफ 1858 और उस अधिनियम के द्वारा उस एक्ट के द्वारा हमेशा के लिए भारत में इस्ट इंडिया कमपनी का सासन समाप्त कर भारत में बिटिस हुकूमत ने रूल करना शुरू कर दिया और फिर अंग्रेजों के खिलाप हमारे मुवमेंट हुए हमारे आंधोलन हुए उसमें पंजाब भी बढ़ा केंद्र था अकेले कोई एक राज बोल दे कि हमने देश को आजादी दिलाई बहुत गलत बाद भारत के लगभग लगभग सभी राज्यों ने भारत के लगभग लगभग सभी छेत्र और रीजन की लोगों ने हमारे सुतनता अंदोलन में इंडिपिंडेंडन मूव्मेंट में पार्टी सिपेट किया, कई लोग फ्रंड पे रहे जिनको हम जान पाए, समझ पाए, बहुत लोग ऐसे रहे जो फ्रंड पर नहीं आए, फिर भी रो ने देश के लिए बलिदान दिया, मारे गए, तो इस लोग फिर भी हैं कहते हैं हमें आजादी चाहिए, वो अगर हमारे से इतिहास पढ़ने ना थोड़ा बहुत दो गंटा भी, तो उनको कहीं न कहीं अपने आप में सोचने को मजबूर हो जाएंगे, कि हम कितने खुश नसीब हैं, कि हम भारत में रहते हैं, सोची यूटूब अगर आप देखना कैसी कैसी जेल होती थी, और कैसी यातना या सजायन मिलती थी भारती करांदिकारियों को, फिर भी हमारे हिंदुस्तान में करांदिकारियों की कमी नहीं होई, और हमारा आपका कलेक्टिव इफर्ट्स था कि हमें आजादी मिली, अब आदु तब जाके हमें आजादी मिली, इसी में हम लोग पढ़ेंगे कांग्रेश, कांग्रेश वही राहुल गांदी वाली कांग्रेश, तो कांग्रेश का भी बड़ा रोल था देश को, आजादी दिलाने में इसने एक करांदिकारियों को एक प्लेटफॉर्म दिया, और उसके ब बड़ा रोल था, अच्छा, बहुत साई लोग हैं, गांधी जी की बुराई करते हैं, नहीं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, गांधी जी का भी बड़ा रोल था, ओकी, भी आप भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं, और गांधी जैसे लोगों को अगर बुराई कर रहे हैं, तो समझे आपने भारत को फिर नहीं समझा तो ये है भारत का अतिहास ये है इंडियन हिस्ट्री ठीक अब हम लोग पढ़ेंगे इसके बाद में इंडियन हिस्ट्री